हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है आलू और चने की साग की भाजी बनाना। तो आइए बनाते हैं आलू और चने के साग की भाजी। चने की भाजी बनाने के लिए ये हमने चने का साग लिया है। ये 250 ग्राम के आसपास चने का साग है। इसको हमने अच्छे से धो लिया है और अब मैं इसको कटिंग करूंगी। ये मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं, इनको लंबाई में कट कर लिया है। 4 हरी मिर्च ली हैं, इसको हमने बारीक कट कर लिया है। 2 टमाटर लिए हैं, इसको भी बारीक कट कर लिया है। ये मैंने हरा लहसुन लिया है। ये हरे लहसुन की 5-6 कलियां थी जिनको मैंने कट कर लिया है। मैंने पत्तों समेत ही इसको हरे लहसुन को कट कर लिया है। 2 बड़े आलू लिए हैं, इसको भी हमने धोकर बारीक कट कर लिया है। तो आइए बनाते हैं चने की भाजी। ये मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैं ऑयल डालूंगी। ये हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दूंगी। जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं इसमें ये प्याज डालूंगी और प्याज को मैं थोड़ा सा भून लूंगी। जब तक ये हमारे प्याज भूनते हैं तब तक मैं ये चने की भाजी काट लेती हूँ। मैं इसको बारीक कट कर लूंगी। हमारी सारे चने का साग कटकर तैयार हो चुका है और इधर हमारे प्याज ये भुनने लगे हैं और प्याज के साथ ही मैं ये हरा लहसुन डाल दूंगी और इसे भी मैं भून लूंगी। अब मैं इसमें चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूंगी और आधा चम्मच मैं धनिया पाउडर डालूंगी इसके अंदर।
चौथाई चम्मच मैं लाल मिर्ची पाउडर डालूंगी, क्योंकि मैं इसमें हरी मिर्च 4-5 काटी है मैंने। मैं इसको अच्छे से मिक्स करूंगी। अब मैं इसमें ये हरी मिर्च और टमाटर डाल दूंगी। साथ ही मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दूंगी इसमें और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी मसाले को। इसी के अंदर मैं ये टमाटर, ये आलू डाल दूंगी और इसे अच्छे से 5 से 6 मिनट के लिए भुनने दूंगी और ढक के मैं इसे आलू को पकने। तो आइए चेक करते हैं, हमारी सब्जी को 5 से 7 मिनट हो चुके हैं और आलू ने ऑयल भी छोड़ना शुरू कर दिया है और ये आलू हमारे थोड़े गल भी गए हैं। अब मैं इसमें ये चने का साग डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी। फ्लेम को मैं तेज कर दूंगी और अच्छे से मिक्स करूंगी इसको। अब मैं इसे फिर से 1 से 2 मिनट ढक के फिर पकने दूंगी। गैस का फ्लेम मैं स्लो पे ही रखूंगी। तो आइए चेक करते हैं, और ये हमारी भाजी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। मैं इसे 1 मिनट के लिए ऐसे ही भून लूंगी इसे। और अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे एक बाउल में मैं सर्व करूंगी। ये हमारी चने की भाजी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। ये हमारी चने की भाजी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।